डियर स्टूडेंट्स, हम देख रहे हैं central idea of the poem an elementary school classroom in a slum. इसका कंप्लीट हम जो है Central Idea डिस्कस करेंगे। ये फोर मार्क्स का आता है आपका, फोर मार्क्स देगा आपको एग्जाम में, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है Central Idea जब भी पूछेगा। इस पोएम का Central Idea इससे पहले माय मदर एट 66 का Central Idea करा दिया गया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस के Central Idea को। तो यहाँ पर देखिए Central Idea क्या बोल रहा है। तो यहाँ पर Stephen Spender has presented a true picture of the life of the school children living in the slum. Stephen Spender ने झुग्गी बस्ती में रहने वाले स्कूली बच्चों के जीवन का वास्तविक चित्रण प्रस्तुत किया है। The children are in a very miserable condition due to their poverty and ill illiteracy. यहाँ पे सीधा सीधा बोल रहा है कि यहाँ बच्चे गरीबी और निरक्षरता के कारण बहुत ही दयनीय स्थिति में हैं। ये निरक्षरता होता है, इलिटरेसी, पुअर्टी गरीबी और मिसरेबल कंडीशन मतलब दयनीय स्थिति, ठीक है। तो यहाँ पे सीधा सीधा हम बोल सकते हैं कि यहाँ बच्चे गरीबी और निरक्षरता के कारण बहुत ही दयनीय स्थिति में हैं। They are depressed and their pale faces express sadness. वे उदास हैं, डिप्रेस्ड मतलब उदास हैं, वे उदास हैं और उनके पीले चेहरे दुख व्यक्त कर रहे थे। They are physically very weak and under nourished. वे शारीरिक रूप से बहुत ही दुर्बल और कुपोषित हैं। शारीरिक रूप से, फिजिकली मतलब शारीरिक शारीरिक रूप से, और वीक मतलब दुर्लभ, दुर्बल, और अंडर नरिश्ड मतलब कुपोषित है, ठीक है ना। तो इसका मतलब क्या हो गया, वे शारीरिक रूप से दुर्बल, बहुत दुर्बल और कुपोषित हैं। Spender voices his concern for these children who live all their life in slums. Spender इन बच्चों के प्रति अपनी चिंता व्यक्त करते हैं जो अपना पूरा जीवन मलिन बस्तियों में व्यतीत करते हैं। And have no opportunity to enjoy the real blessings of life. और उनके पास जीवन की सुखदायक वस्तुओं का आनंद लेने के लिए कोई अवसर नहीं है। ब्लेसिंग्स, ठीक है ना। इसके बाद है आपका, यहाँ पर अगर आपको वर्ड मीनिंग आपको कोई भी दिक्कत है तो बता सकते हैं। कंसर्न आप जानते ही हैं किसके लिए आपने जो चिंता व्यक्त करना, ठीक है, कंसर्न। और उसके अलावा स्लम्स तो आप जानते ही हैं, अपॉर्चुनिटी आप जानते ही हैं, इंजॉय आप जानते हैं, ब्लेसिंग्स आप जानते हैं। यहाँ पर अगला जो लाइन है इसमें देखिए।
He makes a appeal to the educated and affluent sections of the society to help them to improve the education facilities and living conditions of these childrens. अब यहाँ पे सीधा सीधा बोल रहे हैं, वे समाज के शिक्षित और समृद्ध वर्गों से विनती करते हैं। एफ्लुएंट सेक्शंस मतलब समृद्ध और एजुकेटेड मतलब शिक्षित, ठीक है। वे समाज के शिक्षित और समृद्ध वर्गों से विनती करते हैं कि वे इन बच्चों की शिक्षा सुविधा और रहन सहन की स्थिति में सुधार करने में इनकी सहायता करें। तो ये है आपका central idea. अगर central idea को मैं दोबारा रिपीट करूं, यहाँ से आप हिंदी में समझना चाहें तो यहाँ पे क्या पूरा बोला गया एक बार दोबारा रिपीट कर देता हूँ। स्टीफन स्पेंडर ने झुग्गी बस्ती में रहने वाले स्कूली बच्चों के जीवन का वास्तविक चित्रण प्रस्तुत किया है। यहाँ बच्चे गरीबी और निरक्षरता के कारण बहुत ही दयनीय स्थिति में हैं। वे उदास और उनके पी, वे उदास हैं और उनके पीले चेहरे दुख व्यक्त कर रहे हैं। वे शारीरिक रूप से बहुत दुर्बल और कुपोषित हैं। स्पेंडर इन बच्चों के प्रति अपनी चिंता व्यक्त करते हैं जो अपना पूरा जीवन मलिन बस्तियों में व्यतीत करते हैं और उनके पास जीवन की सुखदायक वस्तुओं का आनंद लेने का कोई अवसर नहीं है। वे समाज में शिक्षित और समृद्ध वर्ग से विनती करते हैं कि वे इन बच्चों की शिक्षण सुविधा और रहन सहन की स्थितियों में सुधार करने में इनकी सहायता करें। तो इस तरह से ये जो है आपका central idea of the poem है। अगर आप इसको कर लेते हैं तो चार मार्क्स मिल जाएगा। Stanza wise explanation of the poem चाहिए आपको हर पार्ट का, यानी कि आपने इसकी कविता के खंड देखे होंगे, छोटे-छोटे खंड है चार-चार लाइनों के। अगर आप चाहते हैं कि उन खंड को भी मैं पूरा हिंदी में उसके वर्ड मीनिंग के साथ में पूरा का पूरा दृश्य क्या बनता है, क्या वो लाइन कहना चाहती है, तो आप स्टांजा वाइज सोल्यूशन के लिए हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं कि सर हमें elementary school classroom in slum के जितने भी स्टांजा हैं उनके एक्सप्लेनेशन जो है हिंदी में चाहिए, प्लस में आपको वर्ड मीनिंग भी चाहिए, ठीक है, वर्ड मीनिंग भी आपको हम दे देंगे उसके साथ में। तो वर्ड मीनिंग के साथ में हिंदी एक्सप्लेनेशन के लिए, स्टैंजा वाइज एक्सप्लेनेशन के लिए आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। आशा करता हूं इस जो central idea को आपने समझा होगा एक बार तो आपको आसानी से ये समझ में आ चुका होगा। इसको एक बार दो बार रिपीट करेंगे आपको आसानी से याद हो जाएगा। आशा करता हूँ इस वीडियो को आपने शेयर भी कर दिया होगा। वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बने रहिए। आपके बहुत सारे एक्टिविटीज़ जो है हम करवा चुके हैं, जिसमें आपके नोट्स मेकिंग, नोट्स मेकिंग ऑलरेडी कंप्लीट करवा दिया गया है और पैराग्राफ जो आता है आपका, पैरा जो आते हैं किससे, आपके बुक से, बुक पैराग्राफ भी करवा दिए गए हैं जो पोएट्री सेक्शन से बनते हैं या फिर आपके अदर सेक्शन से बनते हैं। ऐसे ही आपके अल्टीमेट वीडियोस आ रहे हैं जो आपके 2023 एग्ज़ाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहेंगे और 2023 में आपको अगर टॉपिंग लिस्ट में जाना है, 90% से ऊपर जाना है, जो बच्चे 90% से ऊपर का ख्वाब देख रहे हैं वो इस चैनल पे आराम से स्टडी करें बिंदास होकर के। और जो जो समय पे आपको उपलब्धियाँ प्रोवाइड की जा रही हैं, जो जो स्टडी मटेरियल प्रोवाइड किए जा रहे हैं, अदर, अ, जो अदर बोर्ड्स के आपको N C E R T based model papers भी मैं दे रहा हूँ, ठीक है, तो अदर बोर्ड्स के भी पढ़ लेना, क्योंकि वो क्या है आपके एन सी ई आर टी ही बुक से है, आपके सेम सिलेबस से ही है। आपके सिलेबस वाले चैप्टर से जो जो क्वेश्चंस आते हैं उनको जरूर पढ़ें, वो आपके एग्जाम में आपको देखने को मिलेंगे। अभी अभी मैंने एच पी बॉस यानी Himachal Pradesh board of secondary education के मॉडल पेपर्स को सॉल्व करवा दिया है, वहाँ पर देखेंगे आपको बहुत सारे क्वेश्चंस आपके सिलेबस से मिलेंगे और उस टाइप के जो लेटर राइटिंग है, नोटिस राइटिंग है या फिर आपके एप्लीकेशन राइटिंग्स आते हैं, सब कुछ उसमें करवाया हुआ है, तो उसको आप चेक कर सकते हैं। आशा करता हूँ इस वीडियो से आप लोगों को हेल्प मिलेगी। Thank you very much, have a good day.